उधम सिंग नगर उत्राखंट के दिनेशपूर थाना छेत्र के गाउं जगनपुरी निवासी देव की देवी पतनी भूप सिंग ने दिनेशपूर थाने में तहरीर देकर बताया कि उनकी नाबालिक लड़की बिनाबताय घर से कहीं चली गई है तहरीर के आधार पर थाना पुलिस ने फायार पंजिकरित कर मामले की विवेचना की विवेचना के दोरान गुमशुदा को रविन्र सिंग पुत्र गजजन सिंग उम्र 19 वर्ष निवासी कृष्णा नगर थाना गदरपुर जिला उधम सिंग नगर द्वारा नाबालिक लड पुलिस टीम द्वारा लगातार प्रयास किये जा रहे हैं परन्तु आरोपी अपनी गरिफतारी से बचने के लिए लगातार अपने ठिकाने बदल रहा था पुलिस टीम द्वारा मुकबीर की सूचना पर आरोपी रविन्र सिंग को छेदार सी तिराहा सेक्टर बासट नवालिक लड़की को अभियुक्त के साथ बरामत किया गया है गदरपूर कि यह इसको भागा के ले गया है तो इस पर तक्काल धारा परिबर्तन किया गया और अव्यूक्त की गिरबतारी और बालिका की सौचन वरार्वी हितु प्रयास किये गए तो उसमें हमने पूर में भी दवी से दी ती उत्तरपरदेश पंजाब और अन्ने जग किया गया और सर्विलांस और मैनुवली वर्थ करके और दिनिसपूर पुलिस्टीन दोरा सवकुषल बच्ची को बरामत कर लिया गया है और अभीवत्तु को गरतार कर लिया गया है इसमें कुछ धारों की बड़ोत्री की गई है इसमें 300-373 और पान्वटक्ष पोक्षो और दिनियम की धारा की बड़ोत्री की है इसमें मान्दी डाले के संभर से पेस किया जा रहा है और बालिका का विडिकल लुदी को कारवाई की जा रही है देखती रहिए डीवी भारती समचार नजर हर खबर पर